हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है सुरेश और आप देख रहे हैं अपना चैनल Techman Suresh. आज के वीडियो में हम बात करेंगे mahindra zor grand DV plus 2024 electric model के बारे में। इस वीडियो में आप लोगों को गाड़ी का डिटेल प्राइस, स्पेसिफिकेशन, रेंज और इसके कुछ हाईलाइट्स फीचर्स के बारे में बताऊंगा। इसलिए दोस्तों आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए। यदि आपको इसी तरह का गाड़ियों के रिलेटेड वीडियो देखना पसंद है तो फिर आप चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन जरूर क्लिक कीजिए और वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। Mahindra Zor Grand PU cargo electric का लुक्सर डिजाइन और डीवी प्लस का लुक्सर डिजाइन में ज़्यादा कुछ डिफरेंस नहीं है। पीयू कार्गो में आपको फ्लैट बेड बॉडी मिलता था, जबकि इसमें आपको कंटेनर बॉडी मिलता है। इसमें भी आपको देखने को मिलता है बिग साइज विंडशील्ड्स और उसके साथ है सिंगल वाइपर। सेंटर में आपको mahindra का लोगो विथ सिग्नेचर ग्रिल्स और उसके ऊपर आपको एक क्रोम पैनल भी देखने को मिल जाता है। और लाइट्स में है big size halogen bulb type headlamps, side में है मल्टी फंक्शनल टर्न इंडिकेटर्स और गाड़ी हमें व्हाइट प्लस ब्लू कॉम्बिनेशन में काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है। और टायर्स में इसमें लगा हुआ है 10 इंच का टायर। सस्पेंशन में फ्रंट में आपको देखने को मिलता है helical compression with hydraulic telescopic shock absorber, जबकि पीछे है rubber compression with hydraulic telescopic shock absorber. इसका व्हील बेस है 2200 मिलीमीटर, ग्राउंड क्लियरेंस है 180 मिलीमीटर और इसका ग्रेडेबिलिटी है 11.5 डिग्री। और गाड़ी के ऊपर आपको मिलता है 5 इयर्स का वारंटी 1,20,000 किलोमीटर तक। दोनों साइड डोर में है zor grand EV plus electric का स्टाइलिश स्टिकरिंग बैजिंग। गाड़ी में सही वेंटिलेशन रहने के लिए इसमें स्लाइडिंग ग्लासेस भी प्रोवाइड किया गया है। और पीछे के टायर के ऊपर भी आपको ब्लू कलर में देखने को मिलेगा इसका मड फ्लैप। इसमें लगा हुआ है 10.2 पर किलोवाट का लिथियम आयन बैटरी, जो कि 16 एचपी का पावर और 15 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। इसका बैटरी को फुल चार्ज करने में 4 आवर्स 30 मिनट्स लगता है। एक बार फुल चार्ज होने पर आप इसको 153 किलोमीटर तक चला सकते हैं, जो कि इसका एआरआई सर्टिफाइड रेंज है, जबकि इसका ड्रिवन रेंज है 90 किलोमीटर। गाड़ी के ऊपर आपको मिलता है 5 इयर्स का वारंटी 1,20,000 किलोमीटर तक। इसका एक्सशोरूम प्राइस स्टार्ट होता है four lakh thirty seven thousand rupees से, जबकि इसका अप्रोक्सीमेट ऑन रोड प्राइस है four lakh eighty thousand rupees. यह है दोस्तों इसका रियर का व्यू। पीछे आपको नॉर्मल स्टैंडर्ड टेल लाइट्स देखने को मिलता है, उसके नीचे आपको नंबर प्लेट लगाने के लिए स्पेस मिलता है। बात करें इसका लोडिंग कैपेसिटी के बारे में, इसका ग्रॉस व्हीकल वेट है 998 केजी, कॉर वेट है 598 केजी और इसका पेलोड कैपेसिटी है 400 केजी। आप इसमें ऑलमोस्ट 500 केजी तक पेलोड ले सकते हैं। इसका कार्गो डेक का लंबाई आपको मिलता है 6 फीट 2 इंच, चौड़ाई मिलता है 5 फीट और इसका ऊंचाई आपको मिलता है 5 फीट 4 इंच। ये था इसका एक्सटीरियर। चलिए बात करते हैं इसका इंटीरियर के बारे में। इसमें आपको अच्छा क्वालिटी का डोर लॉक मिलता है और सबसे पहले डोर को ओपन करते ही यहाँ पर आपको एक बड़ा सा बोतल होल्डर देखने को मिलता है। यहाँ पर आप 1.5 लीटर का बोतल को आराम से रख सकते हैं। ड्राइवर सीट के नीचे है इसके स्पेयर टायर। इसमें आपको देखने को मिलता है डुअल टोन कलर में इसका सीट्स, जो कि देखने में भी काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है। लॉन्ग जर्नी कंफर्टेबली करने के लिए इसमें आपको बैक रेस्ट भी प्रोवाइड किया गया है। दोस्तों एक फुली इलेक्ट्रिक ऑटो होने की वजह से इसमें आपको क्लच की जरूरत नहीं पड़ता है।
यह है इसका स्विच एंड कंट्रोल, ऊपर है इसका लेफ्ट और राइट टर्न इंडिकेटर, yellow colour में इसका हॉर्न, यह है इसका हाई बीम लो बीम का स्विच, राइट साइड में रेड कलर में है इसका ट्रांसमिशन कंट्रोल, एफ का मतलब है फॉरवर्ड, एन का मतलब न्यूट्रल, are का मतलब है रिवर्स। और यहाँ पर आपको एम ई का बाजी मिलता है जिसका मतलब है mahindra electric, और उसके साथ यहाँ पर आपको mahindra का लोगो भी देखने को मिलता है। इसमें दोस्तों आपको दिया गया है फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, जिसकी मदद से आप गाड़ी के बारे में बहुत सारी चीज़ों को जान सकते हैं। और यहाँ पर आपको मोबाइल रखने के लिए भी स्पेस प्रोवाइड किया गया है। और यहाँ पर इसका कुछ स्विच एंड कंट्रोल्स, जैसे कि यह है इसका लाइटिंग का कंट्रोल, यह है इसका वाइपर का स्विच और यह है इसका फोर बाई स्विच। उसके साथ दोनों साइड में आपको स्पीकर्स लगाने के लिए भी स्पेस मिलता है। जरूरी सामान रखना चाहते हैं तो उसके लिए आपको लॉकेबल ग्लोव बॉक्स भी यहाँ पर दिया गया है। गाड़ी का फ्रंट विजन व्यू भी दोस्तों इसमें आपको काफ़ी अच्छा मिलता है। गाड़ी में रात में अच्छा विजिबिलिटी पाने के लिए इसमें आपको बॉल टाइप रीडिंग लाइट्स भी प्रोवाइड किया गया है। मोबाइल चार्ज करने के लिए यहाँ पर है 12 वोल्ट का मोबाइल चार्जिंग सॉकेट। और इसका लेग रूम को दोस्तों आप देख सकते हैं, मेरे बैठने के बाद भी लेग रूम में मुझे यहाँ पर कोई भी दिक्कत नहीं हो रहा है। लेग रूम दोस्तों इसका बहुत ही कंफर्टेबल है और इसका ड्राइवर केबिन का व्यू भी आपको काफ़ी अच्छा मिलता है। इस वीडियो में दोस्तों हमने जाना mahindra zor grand EV plus electric cargo model के बारे में। आशा करता हूँ मैंने सभी पॉइंट्स को कवर किया होगा। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। मिलते हैं आपके साथ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, God bless you all.